संगठन महामंत्री जी के आने से निश्चित रूप से हमारे काम को और अधिक गति मिलेगी। राजस्थान प्रदेश को बहुत अच्छा एक सहयोगी मिला है। ऐसे प्रदेश संगठन महामंत्री जी का हम हृदय से स्वागत कर, कर रहे हैं और एक पार्टी में खुशी की लहर है कि काम को और अधिक गति मिलेगी।
काम को रफ्तार मिलनी चाहिए, लेकिन रफ्तार की शर्त क्या होनी चाहिए? क्या सुर ताल आ, सब मिले हुए होने चाहिए या फिर यहाँ पर जद्दोजहद है अधिकारों की? अकोदिया साहब, फिर से रुख करना चाहता हूँ। Amit Shah आए, उससे पहले भी कई तरह के कयास थे, Amit Shah चले गए उसके बाद भी कयास लगाए गए और अब एक नए संदेश को लेकर कयास लगाए जा रहे हैं जब चंद्रशेखर मिश्रा राजस्थान आते हैं, तो क्या उनके आने के पीछे कोई संदेश छिपा हुआ है कि Amit Shah और मोदी का कोई कंट्रोल सिस्टम उनके जरिए होगा?
देखिए अश्विनी जी, जो संगठन महामंत्री हैं, ये अल्टीमेटली रिपोर्ट किसे करेंगे? क्या वो प्रदेश अध्यक्ष Ashok Parnami को रिपोर्ट करेंगे या मुख्यमंत्री को रिपोर्ट करेंगे या Amit Shah को रिपोर्ट करेंगे? निश्चित रूप से वो Amit Shah को रिपोर्ट करेंगे। तो फिर वो निर्णय किस हिसाब से लेंगे?
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि कंट्रोल करेगा कोई, लेकिन वो राय मशवरा तो ज़रूर करेंगे। तो ये राय मशवरा किस तरह का होता है, उसको वो यहाँ कितना इम्प्लीमेंट कर पाते हैं सरकार के लेवल पर और सत्ता के संगठन के लेवल पर, इसके ऊपर निर्भर करता है कि वो कंट्रोल होगा या।
आरसी चौधरी साहब ने विपक्ष में रहते हुए एक बात महसूस की कि राजस्थान में Bharatiya Janata Party संगठन पर, जिस बात का जिक्र आपने भी किया कि संगठन हो या फिर सत्ता हो, वसुंधरा राजे की कार्यशैली अलग है।
जी
उस कार्यशैली को लेकर क्या Amit Shah ने आकर कुछ महसूस किया जिस पर चिंता होने लगी?
देखिए, मुझे मेरी जितने लोगों से बात हुई है, चाहे वो संघ से जुड़े हैं विशुद्ध रूप से या संघ की पृष्ठभूमि से भाजपा में आए हैं, दोनों को ये शिकायत लंबे समय से है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस बार नहीं है, जब वसुंधरा राजे पिछली बार मुख्यमंत्री थी तब भी थी ये कि वो अपने हिसाब से काम करती हैं, लोगों से राय मशवरा नहीं करती हैं, उनकी बातें नहीं मानती हैं, उन्हें जो ठीक लगता है वो करती हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये शिकायत लंबे समय से थी। अब मुझे ये लगता है कि Amit Shah का ये सोचना है कि ये जो वर्किंग स्टाइल है वसुंधरा राजे की, केवल इस वर्किंग स्टाइल के बूते 2018 में सत्ता में वापसी करना संभव नहीं है। इसमें बदलाव करने की ज़रूरत है। वो बदलाव किस हद तक होगा, उसमें कितनी गुंजाइश बचती है, उस उस बदलाव के लिए जी।
जब चन्द्रशेखर मिश्रा आए तो उनसे एक सवाल किया गया कि आप क्या करेंगे, उन्होंने कहा कि मैं बूथ लेवल पर पार्टी को मजबूत करूंगा। Amit Shah से ये बात हुई, Ashok Parnami और वसुंधरा राजे भी इसी बात को रखते हैं, तो कहीं ना कहीं सुरताल तो ठीक है।
देखिए, जिस तरह की कार्यशैली होती है संगठन महामंत्री की, भूपेंद्र जी ने बिल्कुल कहा कि वो पर्दे के पीछे रह के काम करते हैं, लेकिन पर्दे के पीछे रह के भी आप काम करेंगे, सिस्टम को आप सुधारेंगे तो किसे सुधारेंगे आप?
हम्म।
संगठन को। संगठन में यदि कोई कमी है तो वो कमी किसकी वजह से है?
हम्म।
वर्तमान में जो सिस्टम बना हुआ है उसकी वजह से हैं। तो यदि आप उसमें कुछ बदलाव करेंगे तो अल्टीमेटली किसके किसके ऊपर आप टारगेट करेंगे? उन्हीं लोगों के ऊपर जिसका जिनका ये सिस्टम बनाया हुआ है। तो जब इस तरह की आप चीज़ें करते हैं तो जो टकराहट है वो शुरू होना शुरू होती है।
हम्म।
वो टकराहट कितनी होती है, क्या वो स्मूथली काम कर सकते हैं बिना किसी टकराव के, बीच का रास्ता निकाल के कोई आपकी अपनी बात सामने रखे, कन्विंस करके कि हम, हम ये नहीं करेंगे तो ये नुकसान होगा।
हम्म।
यदि वो इस तरह का रास्ता निकाल के करते हैं तो बहुत स्मूथली काम कर सकते हैं। यदि वो काम करेंगे प्रकाश चंद की स्टाइल में तो वापस टकराव होना तय है, क्योंकि मुख्यमंत्री जो हैं, मुख्यमंत्री अपनी कार्यशैली किसी भी कीमत पर किसी भी सूरत में बदलने वाली नहीं है।
हम्म।
ये पिछला इतने इतने साल का अनुभव उनका है, तो वो तो बदलेंगे नहीं।
जी।
अब ये उस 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 कार्यशैली के साथ ये कितना सामंजस्य बिठा पाते हैं, इसके ऊपर निर्भर करता है वो कितना कितना बेहतर ढंग से काम कर सकते हैं, कितने सफल वो हो सकते हैं।
हम्म। कंट्रोल सिस्टम को लेकर मैं आपकी भी राय जानना चाहता हूं। आरसी चौधरी साहब, आप क्या कहेंगे, ये रिमोट कंट्रोल सिस्टम होगा?
निश्चित रूप से पूरा कंट्रोल सिस्टम है।
हम्म।
मनीष जी ने कहा इतना राज्य में हमारी सरकार है, उनमें से एक ही प्रदेश बचा जो उनके कंट्रोल के अंदर नहीं था, राजस्थान नहीं था।
नहीं नहीं, वो संगठन मंत्री तो सब जगह ही है, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में सही है।
उस कंट्रोल के अंदर अगर Bharatiya Janata Party को ये लगता है कि यहाँ पे संगठन कमजोर रहा या सरकार का अचीवमेंट कमजोर रहा या फिर Bharatiya Janata Party और जगह नाम मुख्यमंत्री घोषित करती है तो आज यहाँ घोषणा करने में देरी क्यों?
हम्म।
Amit Shah जी जब आते हैं, Amit Shah जी आने के बाद में जितने भी जो राजनीतिक मित्रों के और आम जनता के बीच में जो चर्चा होती है उसमें लगता है कि Ashok Parnami जी का जाना तय है। Ashok Parnami जी अगर जाते हैं तो निश्चित रूप से ये लगता है कि मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की परछाई को हटाया जाता है, तो अपने आप में वसुंधरा जी कमजोर होते हैं। प्रदेश का अध्यक्ष है वो उसे प्रेस कहना पड़ता है मीडिया के बीच में कि वसुंधरा जी ही मुख्यमंत्री रहेंगे, कहीं जा नहीं रहे हैं। तो कहीं ना कहीं संगठन के बीच में ये जो कंट्रोल का जो सामंजस्य था उसमें कहीं ना कहीं तल्खी जरूर थी और इस तल्खी को राजस्थान की जनता ने भुगता है, क्योंकि केंद्र से जितना जो सहयोग होना चाहिए था वसुंधरा जी के कहने से यहाँ पे 25 सांसद जीत के गए और उसके बाद में प्रधानमंत्री जी गुजरात में बिना मांगे 500 करोड़ देते हैं, राजस्थान के अंदर कहीं नाम नहीं लेते, उस सीमा में नहीं घुसते हैं।
हम्म।
तो निश्चित रूप से उस तलखी का जो अंदाज है उसको भी इस प्रदेश की जनता ने भुगता है।
जी। हम्म।
आज जो इनकी जो नियुक्ति हुई है वो निश्चित रूप से जब उस संगठन कार्यालय के अंदर बैठ के जब वहां के पूरे के पूरे लोग दो सेंटर बनते हैं और ये निश्चित रूप से इंगित करता है कि जब एयरपोर्ट के ऊपर सामंजस्य के बीच में आए हैं तो प्रदेश का जब अध्यक्ष उनकी अगवानी करता है तो निश्चित रूप से लगता है और पूरी प्रदेश की Bharatiya Janata Party जानती है और आने वाले समय में ये पता चल जाएगा कि लोगों की जो लाइन है वो अगर मोदी के रास्ते पे चलना है तो वो उनका होगा।
वो तो पार्टी प्रोटोकॉल होगा, वो तो पार्टी प्रोटोकॉल होगा।
पार्टी का प्रोटोकॉल कैसे हो सकता है? संगठन मंत्री अगर संगठन मंत्री या तो इनसे अध्यक्ष से बड़ा है या तो अध्यक्ष से सुपर है, या फिर ये किस चीज की, कितने मंत्री जाते हैं, कितने और जाते हैं, आखिर क्या वजह होती है इस चीज की?
ये ये अवधेश आकोदिया साहब अपनी बात पूरी करें, मैं उपेंद्र जी का रुख करना चाहूंगा इसी सवाल पर। जी।
अश्विनी जी, मुझे अभी राजस्थान का जो राजनीतिक मिजाज है पूरा, उसमें congress और भाजपा की तरफ से जो बयान आते हैं उनको आप समझेंगे तो समझ पाएंगे उसको।
हम्म हम्म
congress ये लगातार कहती है, कल तो प्रदेश अध्यक्ष सचिन पायलट ने भी कहा कि वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया जाना चाहिए, घोषित घोषणा करें किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे मोदी जी आके यहाँ पे उदयपुर में।
हम्म
और congress बीजेपी कहती है कि congress घोषित करेगी सचिन पायलट के नेतृत्व में लड़ेंगे या और किसी के नेतृत्व में लड़ेंगे। तो इन दोनों की जो दिलचस्पी है congress की वसुंधरा राजे में और भाजपा की सचिन पायलट में, ये बहुत मज़ेदार है। इससे आप पूरे राजनीतिक मिजाज को समझ सकते हैं।
जाहिर है एक संकेत आपने यहाँ पर छोड़ा। उपेंद्र जी, अब जानना चाहता हूँ।
मैं ये कहना चाह रहा था, अभी चौधरी साहब ने एक बात कही कि संगठन मंत्री जब आते हैं तो उनको लेने के लिए प्रदेश अध्यक्ष एयरपोर्ट पे जाते हैं, उसको उन्होंने दो तीन बार अपनी चर्चा में जिक्र किया।
हम्म
चौधरी जी, मैं ये बताना चाहूँगा कि आपको तो इस उदाहरण से प्रदेश अध्यक्ष की विनम्रता का अंदाजा हो जाना चाहिए कि हमारे संगठन की कार्य पद्धति में किस तरह से अध्यक्ष भी बड़ा विनम्र होता है।
ये विनम्रता है या मजबूरी है ये तो प्रदेश की जनता समझेगी।
और ये नहीं नहीं नहीं, ये विनम्रता ही है, ये विनम्रता ही है कि हमारे यहाँ एक वरिष्ठ कार्यकर्ता भी,
ये विनम्रता है या मजबूरी है ये तो प्रदेश की जनता समझेगी, आपके अल्फाजों से नहीं हो सकता, क्योंकि
एक बार एक बार बात पूरी हो जाए चौधरी साहब बोलिएगा जी।
एक हमारे यहाँ वरिष्ठ कार्यकर्ता भी अपने छोटे कार्यकर्ता का ध्यान रखता है, ये विनम्रता है। और हमारे यहाँ पे जो संघ के प्रचारक होते हैं उनका ध्यान रखना, उनकी व्यवस्था करना, ये पालक कार्यकर्ता की जिम्मेवारी भी रही है। पालक कार्यकर्ता का जो कंसेप्ट है जो वो हमारे केवल संघ में ही आपको मिलेगा। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा, जो मूल विषय है जिस पर आपने चर्चा शुरू की थी कि क्या मोदी जी और Amit Shah का नियंत्रण चन्द्रशेखर जी के आने के बाद बढ़ जाएगा। मैं कहता हूं कि अगर मोदी जी और Amit Shah का नियंत्रण बढ़ जाता है तो इसमें बुराई क्या है?
हम्म
चन्द्रशेखर जी के माध्यम से अगर, क्योंकि नहीं, तकरार नहीं बढ़ेगी।
तकरार बढ़ेगी। सवाल इस बात के बाद अगला सवाल यह आता है कि
अगर सत्ता के शीर्ष पर बैठे हुए लोग, जो कि सत्ता के शीर्ष पर बैठे हुए लोग अगर सत्ता के विकेंद्रीकरण के लिए अपना नियंत्रण अगर रखना चाहते हैं, नियंत्रण के लिए उन्होंने सत्ता के विकेंद्रीकरण विकेंद्रीकरण के लिए अगर एक संगठन मंत्री को प्रदेश में भेजा है तो इससे congress को या अन्य
नियंत्रण क्यों, लोकतांत्रिक व्यवस्था में नियंत्रण क्यों,
किस बात का डर है, किस बात का डर है?
लोगों को
सत्ता अपने हाथ से निकल जाएगी, नियंत्रण अपने हाथ से निकल जाएगा या संगठन अपने हाथ से निकल जाएगा?
ये नहीं, डर नहीं है, ये डर नहीं है, ये एक अच्छी व्यवस्था के लिए, श्रेष्ठ व्यवस्था के लिए और सुव्यवस्थित ढंग से कार्य पद्धति को चलाने की संघ की एक परंपरा है, जिसमें कि ऊपर से लेकर नीचे तक
पार्टी विद डिफरेंस है, लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं से चलती है।
नियंत्रण नियंत्रण और विकेंद्रीकरण दोनों साथ कैसे हो सकते हैं?
संघ की, सुनिए, संघ की बिल्कुल यही
नियंत्रण और विकेंद्रीकरण दोनों साथ कैसे हो सकते हैं? नियंत्रण करके विकेंद्रीकरण करना चाहते हो, विकेंद्रीकरण तो था ही ना, संगठन यहाँ पे है, फिर विकेंद्रीकरण किसका रोक रहे हो?
नियंत्रण करके नियंत्रण, सुनिए चौधरी जी, नियंत्रण करके विकेंद्रीकरण करने की पद्धति, नियंत्रण करके विकेंद्रीकरण की,
उपेंद्र जी, उपेंद्र जी चलिए मैं मैं इसको थोड़ा सा डाइवर्ट करना चाहता हूँ इस मसले को। आपने जब जिक्र किया नियंत्रण का तो दो चेहरे congress के नाम से सामने आते हैं, सोनिया गांधी, rahul gandhi.
हाँ।
Bharatiya Janata Party के नाम से दो चेहरे सामने आएंगे, नरेंद्र मोदी और Amit Shah. क्या यही नियंत्रण होना चाहिए? बताइए, जिस congress की बात करते हैं, congress मुक्त भारत की बात करते हैं, उसी की राह पर चलेंगे?
उपेन्द्र जी।
हाँ, देखिए, मैं बताना चाह रहा हूँ कि जो जहाँ जो congress के अंदर जो सोनिया जी और राहुल जी की स्थिति है, वो स्थिति यहाँ पे Bharatiya Janata Party में मोदी जी और Amit Shah की नहीं है। ये तुलना ठीक नहीं है, क्योंकि वहाँ वो एक परिवार वर्षों से उस संगठन पे काबिज है और उसको चलाया जा रहा है। यहाँ पर किसको पता था कि मोदी जी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार होंगे और Amit Shah राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाएंगे, और ये किसको पता है कि चार साल बाद प्रदेश राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा और दो हज़ार चौबीस के चुनाव में प्रधानमंत्री का चेहरा कौन
हम्म फिर नियंत्रण की क्या
ये तो
होगा, ये किसी को पता नहीं है।
कवायद?
लोकसभा चुनाव होते ही देश की जनता पूरी बताने लग गई थी आने वाला राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा।
ये नहीं, मैं यही बताना चाहता हूं कि ये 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 खूबसूरती ये खूबसूरती संघ में ही मिलेगी,
इस जुगल जोड़ी को तो हर कोई जानता था। कैसे करें आप, कैसे करें?
हम्म
जहां पर केंद्रीकृत विकेंद्रीकरण का जो दृश्य मिलेगा, जहां पर कि लगता है कि ये केंद्र ये सब चीजें सेंट्रलाइज्ड हैं, उसके बावजूद भी डिसेंट्रलाइज्ड हैं, नीचे का कार्यकर्ता भी अपने को इतना स्वच्छंद मानता है।
चलिए, कंट्रोल सिस्टम क्या है? अमित Amit Shah और नरेंद्र मोदी के जरिए राजस्थान पर क्या कंट्रोल होगा? मनीष पारिक साहब मुस्कुराते रहे इस सेगमेंट में, जवाब दीजिए।
नहीं, मैं एक तो इन्होंने आरसी चौधरी जी ने कहा कि वो अध्यक्ष जी उनको लेने गए तो मजबूरी है या विनम्रता है, तो पधारो हमारे देश मजबूरी है या विनम्रता है?
हम्म हम्म उसका जवाब तो हो गया। हम्म
जब यहाँ पे कह रहे हैं कि मोदी और Amit Shah दोनों वो हैं और वहाँ पे सोनिया जी और वो हैं, दोनों के बारे में एक संगठन है, एक सरकार है, और congress में ये दोनों बेकार है।
हम्म
दोनों बातें यही है, सबको मालूम है। ऑर्गेनाइजेशन एस्पेक्ट पर Amit Shah जी तय करते हैं और इस विषय पर मोदी जी की सहमति होती है, उसमें वसुंधरा जी का राय होती है और फिर उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए Ashok Parnami जी की और इनकी योजना होती है संगठन महामंत्री की।
हम्म
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो सिंसियर बच्चा होता है, जो ज़्यादा पढ़ता है, तो क्या ये कहा जाएगा कि उसको फेल होने का डर है? जो टॉपर्स होते हैं वो 18-18 घंटे पढ़ते हैं और जो सुबह शाम छत पे पतंग उड़ाते हैं उन कहते हैं ये तो पास तो हो ही जाएगा, ये ये क्या बात हुई? तो सिंसियरिटी जो है उसको आप ये मान लीजिए कि वो हमारे ज़्यादा नंबर आने का तरीका है, मेरिट लिस्ट में आने का तरीका है।
सरकार में इन उदाहरणों से मनीष जी नहीं चलती। मोदी जी ने कहा कि राज्यसभा के अंदर अब Amit Shah जी आ गए, दो हज़ार उन्नीस के अंदर देख लेंगे। ये जो शब्द है, ये शब्द इंगित करते हैं कि आप तानाशाही की तरफ बढ़ रहे हैं, नियंत्रण की तरफ बढ़ रहे हैं, विकेंद्रीकरण को खत्म कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, उन्होंने कहा स्वाभाविक है, शुभ कदम पड़े। उन्होंने कहा
चलिए चलिए, मैं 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 इस
अगर अगर ऐसी
गुजरात की
टॉपिक में
चीजें होती, अगर
विधानसभा में
एक और बात आई।
ऐसी चीजें होती तो
आरसी चौधरी साहब, आप ही का सवाल था, मनीष पारिक साहब से होना चाहिए वो। क्या अब आप राजस्थान में नेतृत्व का चेहरा साफ कर पाएंगे? 2018 में आखिर में आप किसके नेतृत्व में फतेह करना चाहेंगे?
जी मैं तो शुभ संकेतों की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ भी ऐसा ही करूँगा। बात बात यह है कि जब Amit Shah जी ने गुजरात विधानसभा में पैर रखा तो बहुमत हो गया, जब लोकसभा में मोदी जी ने किया तो बहुमत हो गया, अब राज्यसभा में उनका पैर पड़ा है तो वहाँ भी बहुमत हो जाएगा। ये उनका संकेत है।
हम्म और यही संकेत है कि राजस्थान में भी अब इनका पैर
यकीन मानिए
Amit Shah
पड़ा है।
वसुंधरा जी नहीं, वो कह
जी का पैर पड़
देखते
के गए हैं,
गया है।
हैं क्या होता है, ब्रेक लेते हैं आखिरी दौर में, आपके जवाब के साथ वापसी होगी।
उन्होंने खुद कहा है वसुंधरा जी ने चुनाव लड़ा जाएगा और उसके बाद।
प्रदेश संगठन महामंत्री का आठ वर्षों से पद खाली था और इस पर चन्द्रशेखर जी की नियुक्ति होना राजस्थान में मोदी जी और Amit Shah की क्या इसमें ताकत बढ़ेगी?
चन्द्रशेखर जी संगठन से दूरियां कम शायद नहीं कर पाएंगे, क्योंकि संघ एक जड़ है और इसकी शाखाएं बीजेपी, आरएस सभी तरह के संगठन हैं, तो शायद ये दूरियां पब्लिक के सामने तो कम कर देंगे, बाकी अंदरूनी कम नहीं कर पाएंगे।